अस्सलाम आलेकुम आज हम बनाने वाले हैं लेंबू का अचार कटा बिटा अचार बना रहे हम यह है एक केलो लेंबू इसको हमने पतले छिलके वाले लिया है गोली यलो का लरका इसको हमने अच्छे से दू की सोका लिया था अब हम इसको कट कर लेंगे हम इसको चार इसो में कट कर लेंगे लेंबू को हमने कट कर लिया तब हम इसमें डालने वाले हैं दो टेबल स्पून नमक अब हम इसमें डालने वाले हैं वन टेबल स्पून काला नमक वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर वन टेबल स्पून दनिया वन टीस्पून कुटा हुआ जीरा वन टीस्पून कुटा हुआ काली मिर्च हाप टीस्पून अजवाइन हम इसको अच्छी से मिक्स कर लेंगे हम इसको अच्छी से मिक्स कर लिया अब हम इसको 6 से 7 दिन के लिए रख देंगे 6 दिन हो चुका है तो अब हम इसको चेक कर लेंगे लेंबू कापी नरम हो चुका है इसको हमने चेक कर लिया यह नरम हो चुका है ये है 500 ग्राम गुड़ इसमें हम हाफ कप पाने डाल देंगे अब हम इसको हलकी आंच पर मिल्ट होने के लिए रख देंगे आप कुड़ के जगा चीनी भी डाल सकते हो दो कप गुड़ अच्छी से मिल्ट हो चुका है तो अब हम इसको चान लेंगे गुड़ को हमने चान लिया अब हम इसको वापिस से कड़ाई में डाल देंगे अब हम इसमें ये लेंबू डाल देंगे अब हम इसको तोड़े देर के लिए गाड़ा होने के लिए रख देंगे अब हम इसमें डाल देंगे वन टी स्पून गरम मसाला वन टी स्पून अद्रक पाउडर अब ये तिक हो चुका है अब हम भाड़ा है अब हम अब हम भाड़ा है नहीं हम डाल देंगे झाल झाल